मेलो शहद कैसे बनता है? देखिए क्या है इसकी पूरी प्रक्रिया भारत में केवल मेलो कमपनी ही है जो नैचुरल बिना किसी कॉस्मेटिक उपयोग के बिना शहद तयार करती है रस संग्रहन, नेक्टर कलेक्शन, कार्यकरता मधुमख्यां, फूलों पर जाकर अपनी प्रोबोसिस का उपयोग करके रस एकत्रित करती है और इसे अपने शहद पेट में संग्रहीत करती है रस स्थानांतरण, नेक्टर ट्रांसफर, छत्ते पर वापस आकर कार्यकरता मधुमख्यां उगलन, रिगरजिटेशन के माध्यम से रस को अन्यकार्यकरता मधुमख्यों को स्थानांतरित करती है मधुमख्यां रस में एंजाइम जोड़ती हैं, जटिल शरकरा को साधारन शरकरा में तोड़ती है वाशपी करण प्रसंस्कृत रस को शहद के छत्ती की कोशिकाओं में जमा किया जाता है मधुमख्यां अपने पंख फड़ फड़ा कर अतिरिक्त पानी को वाशपित करती हैं, जिससे रस गाढ़ा होता है सीलिंग जब रस सही स्थिर्ता तक पहुँच जाता है, तो मधुमख्यां मोम से शहद के छत्ते की कोशिकाओं को सील कर देती हैं, ताकि शहद सनरक्षित रहे मेलो, सबसे शुद्ध और सबसे नैचरल शहद